Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास काफ़ी सारे ईमेल अकाउंट्स हैं, आपने काफ़ी सारी email id बना रखी हैं, जीमेल अकाउंट बना रखे हैं और आप उनमें से कुछ अकाउंट्स को या किसी भी email id को आप डिलीट करना चाहते हैं, पर आपको ये नहीं पता कि मैं कैसे इसे परमानेंटली डिलीट करूं अपने मोबाइल फ़ोन से, तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप कैसे अपने मोबाइल फ़ोन का यूज़ करके ही अपनी ईमेल अकाउंट या अपनी जो email id है आपकी, जिसे आप जीमेल अकाउंट भी बोलते हैं, उसको आप कैसे परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं अपने अकाउंट को। तो ये छोटी सी वीडियो पर काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो अपनी email id, अपने ईमेल अकाउंट को डिलीट करने के लिए आपको अपने फ़ोन के अंदर जीमेल की जो आपकी एप्लीकेशन होती है, ये जो जैसी मेरी एप्लीकेशन है, इसको आपको ओपन कर लेना है जीमेल की एप्लीकेशन को। उसमें आपकी आईडी लॉगिन होगी, ठीक है, वहाँ से आप डिलीट कर सकते हैं। अब कैसे करना है वो इस प्रोसेस को पूरा देखिए। यहाँ पे आपको थ्री लाइन्स दिखाई देंगी लेफ़्ट साइड में, आपको इन थ्री लाइन्स के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से इस तरीके से आपके सामने ये पूरे ऑप्शंस आ जाएंगे। यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सेटिंग का, आपको इस सेटिंग वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने यहाँ पे आपके सारे अकाउंट आ जाएंगे, जो भी आपके जीमेल अकाउंट यहाँ पे लॉगिन हो रखे हैं, जो भी जितनी भी email id हैं वो सारी यहाँ पे शो हो जाएंगी। तो आपको जिसको डिलीट करना है उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है, उसके ऊपर आपको टैप करना है। तो मैंने एक आईडी के ऊपर टैप कर दिया है। उसके बाद आपको यहाँ पे सबसे ऊपर ही अकाउंट का एक ऑप्शन मिलता है, मैनेज your Google account, ये आपको दिख रहा होगा सबसे ऊपर टॉप पे। तो आपको यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो ये आप देख सकते हैं इस तरीके से ये ओपन हो जाता है। यहाँ पे होम है आपका, सारा होम पेज है। यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे ये पर्सनल इन्फो है और उसके बाद ये डाटा एंड प्राइवेसी का एक ऑप्शन मिलेगा आपको। आपको इस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और इसमें आपको स्क्रॉल डाउन करते जाना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, और स्क्रॉल डाउन करना है आपको और यहाँ पे नीचे आपको मोर ऑप्शंस के अंदर डिलीट your Google account का एक ऑप्शन दिखाई देता है, जहाँ से अगर आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे लिखा भी हुआ है delete your entire account and data, ठीक है। तो आपको इस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो एक बार ये आपसे पासवर्ड पूछेगा अपनी उस email id का, तो आपको वो पासवर्ड यहाँ पे डाल के नेक्स्ट कर देना है। तो मैं जल्दी से पासवर्ड डाल देता हूँ।
उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे आ गया है delete your Google account, please read this carefully, it's not the usual. ठीक है, यहाँ पे नीचे करेंगे हम स्क्रॉल डाउन, ये अब बता रहा है आपको कि आपका सारा डाटा डिलीट हो जाएगा। और यहाँ पे ये नीचे टिक का ऑप्शन है, आपको इसको बॉक्स को टिक कर देना है। इसमें लिखा हुआ है कि आप कुछ भी चेंजेस करने के लिए आप खुद जिम्मेदार हैं, ठीक है, वो सारी चीज़ें हैं यहाँ पे। और यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन जो बॉक्स है, yes I want to permanently delete this Google account and all its data, तो इस बॉक्स को भी टिक कर देना है आपको। और सिंपल आपको ये डिलीट अकाउंट का ऑप्शन है, इस पर टैप कर देना है। तो आप देख सकते हैं मेरा वो अकाउंट यहाँ से डिलीट हो गया है, ये मेरा दूसरा अकाउंट आ गया है। तो इस तरीके से आप अपने ईमेल अकाउंट को परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं। आपका जो भी email id है परमानेंटली डिलीट हो जाएगी कुछ देर के अंदर ही। तो फ्रेंड्स, अब आपने अच्छे से सीख लिया होगा कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही अपने email id या जीमेल अकाउंट को परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन है आपके माइंड में, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे एक लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.